हेलो गाइज, विलकम टू माई यूटूब चैनल पाइथान टीके इंटर के टुटोरियल का यह पाचवा वीडियो है आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं चेक बटन क्या होता है कल के वीडियो में हमने एंट्री बॉक्स और बटन के बारे में देखा था अगर आपने देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर जाके वो वीडियो देख सकते हैं आज के वीडियो में हम देखेंगे चेक बटन के बारे में चेक बटन में मल्टिपल ओप्शन होते हैं और हम मल्टिपल ओप्शन चूज भी कर सकते हैं उसे हम चेक बटन करते हैं यानि की multiple option में से multiple option चूज करना मतलब check button example के लिए हम समझते हैं अगर आपको आपके hobbies चूज करने हैं तो आप multiple hobbies चूज कर सकते हैं क्योंकि एक इंसान की multiple hobbies हो सकती है वो हम check button के सायता से चूज कर सकते हैं यहापे आप check button क्या है यह समझ ही गए होंगे और एक example ले तो हम एक subject का ले सकते हैं अगर आपके favorite subject को आपको चूच करना है तो आप भी वहाँ check button का इस्तमाल कर सकते हैं चलो देखते है check button कैसे काम करता है example के through उसके लिए हम c1 नाम का एक variable लेते हैं और उसमें हम check button लिग लेते हैं उसके बाद check button के अंदर हम वही parameter पास करेंगे window उसके बाद हम test पास करेंगे test में हम subject लेंगे suppose यहाँ पे में subject python लेता हूँ subject python लेने के बाद हम found लेंगे suppose robot 16 boulder यह found हम पहले check box को दे देते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे इस c1 नाम के check box को मतलब check button को हम place करेंगे तो c1.place place में हम दो parameter पास करते हैं x और y या हम x की value suppose 60 लेते हैं और y की value हम 300 लेंगे अब आप के मन में एक doubt आया होगा कि यहाँ पे हमने value कैसे ले x की value हम 60 लेंगे y की value हम 300 300 y की value के लिए आप देख सकते हैं कि उपर हमें जो button लिया है उसकी value हम ने 2 से लिया है तो हम उससे ज्यादा y की value लेंगे यानि कि 300 आप देख सकते हैं ctrl यस दबाके save किया और फिर रंकन के बाद हमार output कुछ इस तरह दिखाई देता है उसके बाद हम और एक check button लेते हैं मैं क्या करूँगा उपर जो check button लिया है उससे ही copy करके नीचे में paste कर लूँगा और यहाँ पर variable भी में यहाँ पर change कर दूँगा c2 variable में यहाँ पर कर लूँगा उसके बाद मैं क्या करूँगा यहाँ पर वाइव जारा बड़ा दूँगा बड़ा के में इसे 400 कर देता हूँ इसके बाद हम test भी बदल देंगे दूसरा subject लेंगे suppose यहाँ पर हम Java यह subject लेते हैं और एक बार इसे run करके देखते हैं हम देख सकते हैं कि हमारे दो check button आ चुके हैं और यहाँ पर हम click भी कर सकते हैं उसके बाद हम क्या कर देंगे एक variable लेंगे मतलब आपको पाता ही होगा variable हम यहाँ पर क्यों लेंगे अगर हम हमारा यह application database के साथ जोड़ते हैं तो आपको इसका इस्तमाल क्यों किया यह भी समझ में आएंगा आगे भी हम देखेंगे इसका इसका इस्तमाल कैसे किया जाता है तो हम एक variable लेते string var क्योंकि इससे पहले जो हमने विज़ेश देखे थे उसमें test variable यूज किया जाता है लेकिन यहाँ पर string variable यूज किया जाता है क्योंकि python Java यह यह string है इसलिए हमने यहाँ पर string var लिख दिया और अब हम क्या करेंगे जो var और var1 नाम के दो string variable हमने बनाए हैं उसे हम check button में pass कर देंगे तो चोलो इसे हम check button में pass करके देखते हैं तो हम इसे pass कैसे करते हैं पहले में इस spawn को जारा tick कर देता हूँ उसके बाद हम देखेंगे कि variable के से pass करते हैं तो यहाँ पे हमें variable pass करने के लिए यहाँ पे हमें एक property check button प्रधान करता है तो वह property कुन सी है तो वह property है variable हम उस variable नाम के property में जो हमने पहला var बनाया है उसे हम pass कर देंगे उसके बाद second check button में भी हम second variable pass कर देंगे तो चलो pass कर देते हैं तो variable equal to var1 के हमने second check button में variable pass कर दिया है उसके बाद check button और एक property प्रधान करता है उसका नाम होता है deselect और उसके साथ select यह भी check button property प्रधान करता है तो देखते हैं इसका इस्तमाल क्यों किय आजाता है इसे अच्छे तरत से समझने के लिए हम क्या करेंगे पहले CHECK BUTTON को DESELECT कर देंगे और Δुसरे CHECK BUTTON को SELECT कर देंगे इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसका इस्थमान क्यू किया जाता है फिर भी हम इसे एक बार समझे लेते हैं DESELECT मतलब हम जैसे ही रन करेंगे वो हमारा CHECK BUTTON DESELECT हो रहेगा और select मतलब जैसे हम program run करेंगे तो हमारा जो check button है वो select रहेंगा या पर हमने python को deselect किया था और java को select किया था या पर by default जाओ गया हो गया select हो गया लेकिन आप इसे इस्तमाल नहीं करते इस property को तो वो check button by default deselect ही रहता है अगर आपको कोई ऐसा button है जो selected रखना है तो आप select इस property का इस्तमाल कर सकते है उसके बाद हम दो और property देखेंगे on value और off value on value और off value का मतलब क्या होता है यह समझते है on value मतलब अगर आपने check button को tick mark किया है यानि कि select किया है तो आपकी value 1 आएगे और off value का मतलब यह होता है अगर आपने check button को deselect किया है यानि कि select नहीं किया है तो आपकी value 0 आएगे यह on value और off value होता है अगर आपका यह application database के साथ connect करते समय आपको यह on value और off value की मदद मिल सकती है तो चोले इसे run करके देखते है यहाँ पे ज़्यादा तर कोई फरक नहीं पड़ेगा हमारे प्रोग्राम पे लेकिन इसे समझने के लिए हम क्या करेंगे यह function लेंगे और function के सायता से हम समझेंगे कि यह select और deselect उसके साथ on value, off value इसके साथ हमने जो variable ले थे इसका इस्तमा बनाते है यह नहीं सी का लेकिन यह हम function कैसे बनाते है इस पर आप द्यान मत दो अभी के लिए just समझो यहाँ पे function हम कैसे click करते है डेख नाम के keyword से और उसके बाद function का name यहाँ पे हमने check लिया है और उसके बाद parenthesis और उसके बाद colon मैं यहाँ पे एक variable लेता हूँ और उसमे में क्या करूंगा जो हमारी व्यार थे फेहर हमने पहले चेक बटन को variable पास किया था तो इस व्यार की नाम से हम पहली check button की value get करेंगे और वार्वन के प्रिंट कर देंगे। अगर यह प्रिंट हम में मैसेज का दिखाए देगा हमाले हमारे टर्मिनल में लेकिन यह Model बटन किप कॉल होगा? जब हम बटन पर क्लिक करेंगे। लेकिन फोपर का बटन कॉपी करके नीचे piaster कर देंगे। और उसके का नाम ही उसे पास करते हैं चोलो हमने इसे पास भी कर दिया इसे रन करके देखते हैं आप देख सकते हैं हमारे प्रोग्राम रन हो गया अगर हम यहां पर सपोज पाइथान कर क्लिक करते हैं सिलेक्ट करते हैं और जाओ को डिसलेक्ट ही रखते हैं तो और हम फिर सब्मिट म अगर क्लिक करेंगे तो हमारा आउट्पूट कोछ चीज तरह दिखाये देगा हमने पहला चेप बॉक्स यानि कि पाइथान को सिलेक्ट के आए इसके लिए हमें आउट्पूट वन आया वह सेकंड डी सिलेक्ट है इसलिए हमारा आउट्पूट जोरो आया और अगर हम दोनो सिलेक्टर के तो हमारा आउट्पूट जोरो जोरो आ जाएगा यह उप्योगत है ओन वैल्यू और और वैल्यू का यूजर ने कौन सा उप्शन से लिट किया है हम इस से साहिता से समझ सकते है अशार करता हो कि आपको चक बटन क्या है वह समझ में आ गया होगा तो चलो ने